जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Super Study यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी सीजीएल का Score Card कैसे चेक करें। जी हाँ, यहाँ पर नॉर्मलाइज कितना नंबर आप लोगों के लिए यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है, आपकी शिफ्ट में, उसको आप कैसे चेकआउट करेंगे, आपका पूरा Score Card आप कैसे डाउनलोड करेंगे, सारी जानकारी इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। और यहाँ पर अभी की अगर अपडेट की बात करें तो एसएससी सीजीएल के Answer key देखने में जो प्रॉब्लम आ रही थी वो अभी सॉल्व हो चुकी है। जी हाँ, अब यहाँ पर जो है आसानी से आप अपनी जो Answer key है वो चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। जो पुराना जो link था वर्क कर रहा है, उसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है। सिंपल सा प्रोसेस है अपने Answer key चेक करने का। डिस्क्रिप्शन में मैंने link दे दिया है, वहाँ से आप जाके जो है इस link पर आ जाएंगे, ठीक है। आसानी से यहाँ पर डाउनलोड हो रही है और अपनी जो डिटेल्स है वो यहाँ पर आप डाल देंगे। तो चलिए जानते हैं कैसे आप ऑफिशियल तरीके से अपना Score Card जो है चेक करेंगे, आपके नॉर्मलाइज जो मार्क्स है वो चेक करेंगे। तो आप लोगों को आ जाना है सबसे पहले एसएससी की ओल्ड वेबसाइट पे। जी हाँ, एसएससी की जो ओल्ड वेबसाइट है S S C dot N I C dot in, वहीं पे आपको Score Card देखने को मिलता है। जी हाँ, अब यहाँ पर आप आएंगे तो देखिए ये वेबसाइट है जो कि यहाँ पर आप लोगों को जो है कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है, लॉगिन करना है। जी हाँ, यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि लॉगिन पेज आपके सामने दिया हुआ है। यहाँ पर आपको आपकी डिटेल्स जो है डालनी है और लॉगिन कर लेना है, ठीक है। दूसरा एक तरीका आप लोगों का जो है रहेगा, जो आप लोगों के ओल्ड जो न्यू वेबसाइट है उसमें भी आप लोगों को दिखाई देगा, ठीक है। अब यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं, आपको लॉगिन और जो है आप पासवर्ड डालेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है आप यहाँ पर कैप्चा डाल के जो है लॉगिन कर लेंगे, ठीक है। आप जैसे ही यहाँ पर लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर एक पेज आपके सामने ओपन होगा, ठीक है, यहाँ से इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पर आप पेज ओपन होगा तो ये लास्ट में आपके सामने एक ऑप्शन देता है रिजल्ट एंड मार्क्स वाला, ठीक है। यहाँ से आप अपना जो Score Card है वो चेकआउट कर सकते हैं। इस तरीके से आपके सामने यहाँ पर जो है पेज आएगा। यहाँ पर आपको आपकी एग्ज़ाम सेलेक्ट करनी है और यहाँ पर जो है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर ऑलरेडी यहाँ पर दिया होगा। अब यहाँ पर अनऑफिशियल तरीके से आप कैसे चेक कर सकते हैं, क्योंकि ऑफिशियल तरीके से तुरंत में जो है वहाँ पर Score Card जो है एसएससी जारी नहीं करती है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, Rank Mitra की वेबसाइट पे आपको आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे होगे link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपने जो Answer key download किया है, जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपके सामने ये पेज आपके सामने आता है और यहाँ पर आप लोगों को एक link मिलता है आपके Answer key का, ठीक है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि ये Answer key आप लोगों की जो है ओपन हो चुकी है। यहाँ से आप जो है अब इसको क्या करेंगे कि ये जो यूआरएल है आपका, इसको आप कॉपी कर लेंगे, ठीक है। ये पूरा जो यूआरएल है ये आप पूरा कॉपी करिएगा, ठीक है। ये पूरा आप कॉपी कर लेंगे। इस पर आप जो है जैसे ही प्रेस करेंगे और यहाँ पर आपके सामने कॉपी वाला ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। देख पा रहे होगे, कॉपी यहाँ पर आप कर लीजिएगा सबसे पहले। अब कॉपी जैसे ही यहाँ पर आप करेंगे तो उसके बाद क्या करना है, देखिए उसके बाद यहाँ पर Rank Mitra की वेबसाइट पे आप आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आपको क्या करना है, आपकी जो यूआरएल है आपके answer key का, वो यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप अपनी कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपकी कैटेगरी है। उसके बाद यहाँ पर आपकी लैंग्वेज, ठीक है, और यहाँ पर कुछ भी पासवर्ड आप बना के जो है यहाँ पर सबमिट कर देंगे, ठीक है। अब जैसे ही सबमिट करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपके सामने साइड में एक ऑप्शन आपको देता है, देख पा रहे होगे यहाँ पर check your rank score card करके, इस पर आपको क्लिक कर देना। अब जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके के पेज आएगा, इसको क्लोज कर दीजिएगा। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होगे इसकी जो पूरी डिटेल्स है वो यहाँ पर आप आ जाएगी, कैंडिडेट का नाम, पूरी डिटेल्स, कब एग्जाम था, सारी चीज़। अब यहाँ से आप देखेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को सारी चीज़ें जो है बता देगा कि ओवरऑल जो है एवरेज मार्क्स कितने आ रहे हैं, है ना, शिफ्ट के इनके एवरेज मार्क्स कितने हैं, सारी चीज़ें। नीचे आप आएंगे तो यहाँ आप देखेंगे आप लोगों का जो है ये Score Card आपको दिखाई दे देगा, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, Score Card. अब यहाँ पर आप लोगों के Score Card बता देगा कितने मार्क्स यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है, कितने सही है, कितने गलत हैं, ये सारी चीज़ें। और नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको नॉर्मलाइज्ड मार्क्स भी आपको बता देगा कि आपके शिफ्ट में कितना नॉर्मलाइज्ड मार्क्स यहाँ पर आपको मिल रहा है। जैसा कि देख पा रहे हो कि इनके रॉ मार्क्स 155 है और इनको जो रॉ नॉर्मलाइज होके जो है एक सौ बासठ जो है यहाँ पर इनके नंबर यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने नॉर्मलाइज जो मार्क्स है वो चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि कितने स्टूडेंट्स के कितने नंबर है, वो आपको डाटा भी यहाँ पर मिल जाएगा। 190 के प्लस जो है सिर्फ एक स्टूडेंट के नंबर है, ठीक है, यहाँ पर जो कि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का है, ठीक है। तो यहाँ से आप देख पा रहे होंगे कि किस शिफ्ट में, ठीक है, कितने एवरेज मार्क्स, नॉर्मलाइज मार्क्स कितने यहाँ पर हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगी। link आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप अपना Score Card, normalised marks, सारी चीज़ें आप डाउनलोड कर सकते हैं और Answer key भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब link जो है वर्क कर रहा है, कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।